नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी जो तीरे की प्रॉब्लम है उसके बारे में, और जो टक्स हैं वो आपके सही से नहीं आ रहे हैं, जैसे आप लोग पूछ रहे हैं, तो आज मैं आपके कमेंटों का जवाब दूंगी और टक्स के बारे में भी बताऊंगी और तीरा के बारे में भी बताऊंगी कि जैसे हैवी चेस्ट है तो आपको कैसे उसका निशान लगाना है तीरे का, तो जैसे कम चेस्ट है तो कैसे निशान लगाना है और हैवी चेस्ट है तो कैसे निशान लगाना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा ब्लाउज है उसका नाप लेंगे। अब देखिए जैसे ये हमारा ब्लाउज है, तो जैसे आप दूसरे का ब्लाउज सिलेंगे तो क्या करेंगे, क्योंकि जो नए लोग हैं उनके लिए है समझाना कि कैसे आपको नाप लेना है। देखिए सबसे पहले तो हम यहाँ पे चेस्ट का नाप लेंगे। देखिए इस तरीके से चेस्ट का नाप लेना है, तो देखिए यहाँ पे 18 इंच आ रहा है, तो ये हो गया हमारा नाप 18 इंच। अब जब हम Cutting करेंगे तो इसमें 3 इंच और बढ़ा देंगे। तो 3 इंच बढ़ाने का क्या मतलब है कि सिलाई में जाएगा वो कपड़ा। 1.5 इंच हमारा इधर की साइड, 1.5 इंच इधर की साइड, तो हमें 3 इंच कपड़े को बढ़ाना है, क्योंकि नए लोग हैं उनके बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है और बोल रहे हैं हम नए हैं नए हैं। तो देखिए हम इसमें 3 इंच बढ़ाएंगे तो 18 इंच तो हमारी चेस्ट है, तो हम निशान लगाएंगे 21 इंच पे। तो ये हो गया चेस्ट के बारे में। अब क्या करेंगे कि जैसे हमारी लंबाई है तो लंबाई को हम इस तरीके से नापेंगे। तो लंबाई देखिए यहाँ पे हमारी 13 इंच है, तो हम क्या करेंगे जब अस्तर वाला ब्लाउज काटेंगे तो 1 इंच बढ़ा देंगे, तो उस लंबाई हम 14 इंच की लेंगे पीछे की, और 14 इंच की लंबाई लेने के बाद जो आगे का पल्लर है उसमें हम 1.5 इंच बढ़ा देंगे। तो आगे का पल्लर कितना लेंगे, 14 इंच पीछे का ले लिया तो आगे का लेंगे हम 15.5 इंच का, क्योंकि आगे के पल्लर में तीरा लगेगा, प्लेट डलेगी, तो वो पल्लर हमारा छोटा हो जाता है, तो हमें 1.5 इंच आगे का पल्लर पीछे के पल्लर से ज्यादा लेना है। ये हो गया। अब देखिए तीरे की प्रॉब्लम, जैसे ये पूछ रही है कि तीरा हमारा 13 इंच पे जितनी भी चेस्ट है उनका निशान लगाना है, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं लगाना है। अब देखिए जैसे आप पे ब्लाउज आया है नाप के लिए, तो आपको यहाँ पे इंची टेप को रखना है और इसको खींचना है। ये जो बीच की जो प्लेट है इसको थोड़ा खींचेंगे तो देखिए यहाँ पे 13 इंच आ रहा है, 13 इंच पे लगाए तो इसमें हम आधा इंच बढ़ा देंगे, आधा इंच हमारा यहाँ पे सिलाई में जाएगा, तो इसलिए हम इसको इस तरीके से खींच के नाप लेंगे। तो देखिए 13 इंच है तो इसमें आधा इंच बढ़ा देंगे तो यहाँ पे सिलाई में चला जाएगा। तो इस तरीके से हम दूसरे का ब्लाउज बना सकते हैं। अब जैसे बॉडी का नाप लेते हैं, तो बॉडी का नाप लेंगे तो जैसे हमारी चेस्ट है 40, तो 40 चेस्ट है तो उसका तीरा हम नीचे लगाएंगे क्योंकि सीना भारी है। अगर हैवी चेस्ट है और सीना भारी है तो उसका लगाएंगे हम निशान 14 इंच पे, क्योंकि जब हम प्लेट डालेंगे तो उसके लिए हमें प्लेट भी गहराई में डालनी है जिससे हमारा पप अच्छा आए और उसकी फिटिंग यहाँ पे अच्छे से बन जाए। अगर उसमें पप नहीं होगा तो फिटिंग भी सही नहीं आएगी। अगर कम चेस्ट है तो उसमें प्लेट है हम यहाँ पे 1 इंच और आधा इंच और यहाँ पे आधा इंच, यहाँ पे आधा इंच, आधा इंच तीन प्लेट डालनी है। नीचे के पफ के लिए हमें डबल करके एक इंच लेना है तो भी अच्छा पफ आ जाएगा। अगर चेस्ट हैवी है, चालीस चेस्ट है, तो हम नीचे की प्लेट डालेंगे डेढ़ इंच और यहाँ पे डालेंगे पौन इंच, पौन इंच की लेंगे और यहाँ पे भी पौन इंच और यहाँ पे ले लेंगे हम आधा इंच। तो इससे क्या है, हमारा पफ एकदम अच्छा आएगा। यहाँ पे पफ अच्छा रहेगा तो फिटिंग भी अच्छी आएगी। और प्लेट डालने का कैसा है मैंने आपको बताया, इसको हमें शेप में डालना है। जैसे अगर आप नए हैं तो इस वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, तो आप प्लीज उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो हमारी वीडियो आप देखते रहे तो कितना भी आप बिगनर हो, नए हो, फिर भी आप सीख जाओगे। तो देखिए प्लेट डालने का भी एक तरीका होता है। जैसे हमने यहाँ पे चौड़ाई ली है तो इसको कम करते हुए उतारना है। वो मैं जब टक्स की वीडियो बनाती हूँ तो मैंने टक्स की वीडियो बनाई है तो आप उसमें देखिए, और भी मैं नई वीडियो बनाऊंगी तो आप देखते रहिए। तो प्लेट डालने का भी एक तरीका है, इसको शेप में डालना है तो यहाँ पे शेप में डालेंगे तो अच्छा पप आएगा और फिटिंग भी अच्छी आएगी। अब जैसे कुछ लोग बोल रहे हैं कि हमारा यहाँ पे बीच में गैप हो जाता है, ये हुक वाली जो पट्टी है उसमें गैप हो जाता है। तो देखिए गैप पहले तो आप ध्यान दीजिए कि ये हमने जो पट्टी लगाई है तो इसके पीछे हमें काज बनाना है। काज हमें पट्टी के ऊपर नहीं बनाना, थोड़ा सा पीछे ही बनाना है। इससे क्या है, जब हमारा ये हुक लगेगा तो इसको कितना भी खींचेंगे इस तरीके से तो अंदर की चीज दिखाई नहीं देगी, पट्टी है। अगर हम यहाँ पे हुक लगा देंगे पट्टी के किनारे पे आगे की साइड तो अंदर की चीज दिखाई देगी और इसमें गैप भी दिखाई देगा। अब देखिए कुछ लोग बोल रहे हैं कि हमारा एक पल्लर बड़ा हो जाता है पीछे का या आगे का, तो देखिए पीछे का अगर बड़ा हो रहा है पल्लर तो आपको क्या करना है, पीछे का ये पल्लर बड़ा है तो इसको आप तो उसको ऐसे करके पीछे की साइड तुरपाई कर ले। आगे की साइड आपका सिलाई है, वो अस्तर वाला जो ब्लाउज होता है तो आगे की साइड आपकी सिलाई है, अंदर ग्रांड है, तीरा लगा हुआ है और पीछे का बड़ा हो रहा है तो बड़ा हो रहा है तो उसमें आप तुरपाई कर लें। मैं आपको एक ब्लाउज दिखाती हूँ। अब देखिए जैसे ये मेरा ब्लाउज है तो मेरा पीछे का पल्लर बड़ा है, तो मैंने क्या क्या किया है कि आगे की तो यहाँ पे मेरी ये सिलाई है इस तरीके से, तो जो पीछे का बड़ा है तो मैं इसको निकाल के दिखाती हूँ। अब देखिए इस तरीके से आप देख रहे हैं ये पीछे का बड़ा है हो जाता है, क्योंकि जो नए लोग हैं वो सीखने आते हैं तो ऐसा करते हैं कि थोड़ा कम ज़्यादा हो जाता है। तो देखिए पीछे का ये बड़ा है, तो अब इसको देखिए हम क्या करेंगे, अंदर की साइड ऐसे करके तुरपाई कर लेंगे अंदर की साइड इस तरीके से, तो ये दोनों पल्लर बराबर हो जाएंगे। अगर आपका आगे का पल्लर बड़ा हो गया है तो आप उस पर क्या करेंगे, देखिए इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है। तो आगे का पल्लर बड़ा है तो हम क्या करेंगे, ये तीरे की जो सिलाई है इसको ऐसे करके यहाँ पे जैसे ये सिलाई खोलनी पड़ेगी आपको।
अब देखिए मैं आपके लिए सिलाई भी खोल के बता रही हूँ। तो मेरी इस वीडियो को आप प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। अब देखिए ये सिलाई खोल ली मैंने। अब देखिए जैसे आगे का पल्लर आपका बड़ा हो रहा है तो आप इसमें क्या करेंगे, आपको इसमें क्या करना है कि जैसे ये तीरा लगा हुआ है हमारा यहाँ से, तो हम इसमें सिलाई लगा लेंगे यहाँ से शेप में। इसको हमें कम करते हुए उतारना है इस तरीके से, इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जितना भी कपड़ा बड़ा है उतना हम सिलाई में दबा देंगे, फिर इसको सिलाई लगा लेंगे फिटिंग की। तो इस तरीके से आप आगे का पल्ला छोटा कर सकते हैं अगर बड़ा हो रहा है तो। और प्लेट है तो इसमें प्लेट में भी हम कपड़े को दबा देंगे। जैसे ये हमारी प्लेट डली है आधा इंच की चौड़ाई, तो इसमें हम थोड़ा सा कपड़ा और दबा के इसको भी शेप में उतार लेंगे, तो पब भी अच्छा आ जाएगा और छोटा भी हो जाएगा हमारा आगे का पल्लर। तो इस तरीके से हम अपना जो छोटा बड़ा होता है इस तरीके से और हो जाता है छोटा बड़ा, तो इसी तरीके से सही किया जाता है। ऐसा कोई भी टेलर नहीं है कि उससे गलती नहीं होती हो, तो आप लोग तो नए हैं, हो जाता है छोटा बड़ा हो रहा है। अगर थोड़ा सा ही छोटा है तो आप इस तरीके से थोड़ा आगे का पल्लर खींच लीजिए और इसमें जोड़ दीजिए। अगर ज़्यादा ही बड़ा छोटा हो रहा है तो आपको इसी तरीके से इसको सेट करना है। पीछे का बड़ा है तो पहले आप एक सीधी सिलाई लगा लो इस तरीके से, उसके बाद जैसे मैंने इस पर तुरपाई कर दी पीछे की साइड, इस तरीके से पीछे की साइड इस तरीके से तुरपाई करके उसको सही कर सकते हैं। अगर आगे का बड़ा है तो यहाँ पे हमें तीरे पे सिलाई लगानी है इस तरीके से डबल करके, और यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे शेप में। तो आगे का पल्लर इस तरीके से छोटा किया जाता है। और अगर तीरे पे सिलाई नहीं लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे प्लेट है तो प्लेट पे थोड़ी सिलाई लगा लें। इसको सिलाई खोलने के बाद प्लेट पे सिलाई लगा लें शेप में, तो भी छोटा हो जाएगा। अगर आप इस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं तो ये तीरा निकाल के थोड़ा सा यहाँ पे लगा लें, इसको यहाँ पे सिलाई लगा ले, तो इससे क्या है तीरा भी आपका चौड़ा रहेगा और यहाँ से भी छोटा हो जाएगा। तो इस तरीके से हम ब्लाउज को सही कर सकते हैं। तो देखिए आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।